हेलो फ्रेंड्स, मैं विजय शर्मा अपने YouTube channel competition exam study पर आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए टॉप जीएस क्वेश्चन सीरीज लेकर आया हूं। यह क्वेश्चन सीरीज भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान से विभिन्न परीक्षाओं में बार बार पूछे गए प्रश्न हैं, जो आपके SSC CGL, CHSL, MTS, CDS, navy, air force and all other competitive exam के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, भारतीय संविधान को अस्तित्व में लाया। ऑप्शन नंबर ए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन नंबर बी छब्बीस जनवरी 1950, ऑप्शन नंबर सी छब्बीस जनवरी 1948, ऑप्शन नंबर डी छः नवंबर 1948। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी 26 जनवरी 1950 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड, भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत है। ऑप्शन नंबर ए संविधान, ऑप्शन नंबर बी संसद, ऑप्शन नंबर सी संसद और राज्य विधानसभाएं, ऑप्शन नंबर डी हम लोग अर्थात जनता। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर्थ हम लोग अर्थात जनता हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारतीय संविधान भारत का वर्णन किस रूप में करता है? ऑप्शन नंबर ए राज्यों का संघ, ऑप्शन नंबर बी अर्धसंघीय, ऑप्शन नंबर सी राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों का महासंघ, ऑप्शन नंबर डी एकात्मक राज्य। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए राज्यों का संघ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, किस तंत्र में कुछ लोग अधिक लोगों पर शासन करते हैं? ऑप्शन नंबर ए एक तंत्र, ऑप्शन नंबर बी धनिक तंत्र, ऑप्शन नंबर सी राजतंत्र, ऑप्शन नंबर डी अल्पतंत्र। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी अल्पतंत्र हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत का संविधान भारत को कैसे वर्णित करता है? ऑप्शन नंबर ए राज्यमंडल, ऑप्शन नंबर बी राज्य संघ, ऑप्शन नंबर सी महासंघ, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी राज्य संघ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, मौलिक अधिकार नहीं दिए जाते हैं। मौलिक अधिकार नहीं दिए जाते हैं ऑप्शन नंबर ए दिवालिया व्यक्तियों को, ऑप्शन नंबर बी विदेशियों को, ऑप्शन नंबर सी असाध्य रोगों से ग्रस्त व्यक्तियों को, ऑप्शन नंबर डी राजनीतिक पीड़ितों को। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी विदेशियों को हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर सी भारत का मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन नंबर डी महान्यायवादी। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति हो जाएगा। Question number eight, Janata party के शासनकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति थे। Option number A Fakhruddin Ali Ahmed, option number B N Sanjiva Reddy, option number C Giani Zail Singh, option number D R Venkataraman. तो इसका जो राइट आंसर है वो option number B N Sanjiva Reddy हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत के राष्ट्रपति हैं। ऑप्शन नंबर ए देश के प्रमुख, ऑप्शन नंबर बी सरकार के प्रमुख, ऑप्शन नंबर सी देश और सरकार के प्रमुख, ऑप्शन नंबर डी संसद पार्लियामेंट के प्रमुख। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए देश के प्रमुख हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत का यो, योजना आयोग है। ऑप्शन नंबर ए एक संवैधानिक निकाय, ऑप्शन नंबर बी एक स्वतंत्र और स्वायत्त निकाय, ऑप्शन नंबर सी एक संवैधानिक निकाय, ऑप्शन नंबर डी एक असंभा असंवैधानिक निकाय। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर्थ एक असंवैधानिक निकाय हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर वो एक असंवैधानिक निकाय हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, लोकसभा में अध्यक्ष के मत को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए निर्णायक मत, ऑप्शन नंबर बी ध्वनि, ऑप्शन नंबर सी प्रत्यक्ष मत, ऑप्शन नंबर डी अप्रत्यक्ष मत। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए निर्णायक मत हो जाएगा। निर्णायक मत को लोकसभा में अध्यक्ष मत के कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ट्वेल्व, संसद में शामिल है। संसद में शामिल है ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, ऑप्शन नंबर बी लोकसभा और राज्यसभा, ऑप्शन नंबर सी लोकसभा और विधानसभा, ऑप्शन नंबर डी विधानसभा, विधान परिषद और लोकसभा। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, राष्ट्रीय एकता परिषद एनआईसी का अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन नंबर ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर बी वित्त मंत्री, ऑप्शन नंबर सी गृह मंत्री, ऑप्शन नंबर डी भारत के राष्ट्रपति। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए प्रधानमंत्री हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से उत्तरदायी हैं। ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति के प्रति, ऑप्शन नंबर बी प्रधानमंत्री के प्रति, ऑप्शन नंबर सी लोकसभा के प्रति, ऑप्शन नंबर डी राज्यसभा के प्रति। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी लोकसभा के प्रति हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर सी वित्त मंत्री, ऑप्शन नंबर डी उपराष्ट्रपति। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सेकंड प्रधानमंत्री हो जाएगा। नीति आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, यह कौन निर्णय करता है कि अमुक विधेयक धन विधेयक है? ऑप्शन नंबर ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर बी लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन नंबर सी राज्यसभा के सभापति, ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी लोकसभा अध्यक्ष हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न भाग है? ऑप्शन नंबर ए संसद, option number B Lok Sabha, option number C Rajya Sabha, option number D मंत्री परिषद परिषद। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए संसद हो जाएगा, संसद। क्वेश्चन नंबर एटीन, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करते हैं? ऑप्शन नंबर ए भारत के राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर सी लोकसभा के उपाध्यक्ष, ऑप्शन नंबर डी भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी लोकसभा के उपाध्यक्ष हो जाएगा। Question number question number nineteen, Lok Sabha सचिवालय सीधे किसके नियंत्रण में आता है? ऑप्शन नंबर ए गृह मंत्रालय, ऑप्शन नंबर बी संसदीय कार्य मंत्रालय, ऑप्शन नंबर सी लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी लोकसभा अध्यक्ष हो जाएगा। लोकसभा सचिवालय लोकसभा अध्यक्ष के नियंत्रण में आता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निवारक नजरबंदी का अभिप्राय है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है आपका निवारक नजरबंदी का अभिप्राय है। ऑप्शन नंबर ए विचारणा के लिए निरोध, ऑप्शन नंबर बी विचारणा के बाद निरोध, ऑप्शन नंबर सी विचारणा के बिना निरोध, ऑप्शन नंबर डी दंड अपराधों के लिए निरोध। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी विचारणा के बिना निरोध हो जाएगा। निवारक नजरबंदी है वो विचारणा के बिना निरोध अभिप्राय है। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.